आज नमिनाद भगवान की इस्तुति प्रारंब करते हैं मात्र नगनता को नहीं माना प्रभुश्वपन बिना नगनता भी नहीं पाओ पदरहन आचरशी ने दिगंबरत को जो प्राप्त करते हैं वो अरहंत पद को प्राप्त करते हैं लेकिन मात्र दिगंबर हो जाने से नगन हो जाने से मुक्ती प्राप्त नहीं होती दिगंबरत के सांसात में बाहे परिग्रे छोड़ने के बाद में अंतरंग परिक्रह छोड़ने के लिए भी कहा गया है क्योंकि अंदर में अधी कशाएं हैं तो उसके माध्यम से बाहर के वेश्ट के माध्यम से मुक्ती नहीं मिलती इसलिए यहाँ पर कहा कि किवल मात्र नगन होने से वो शिव का पंथ नहीं माना गया है अचरशी ने लिखा है एक दोहे में नगन मात्र बाहर बना भीतर भरी कशाए सिव सुख पाता वे नहीं वस्ता नहीं अकाए याने कशाएं जब तक अंदर से दूर नहीं होती तब तक वो सिव सुख को प्राप्त नहीं कर सकता और अकाए याने सिद्ध सुरूप को प्राप्त नहीं कर पाता कशाएं का जो मोचन बहुत जरूरी अंतरंग परिक्रे बाहर परिक्रे छोड़ने के बाद में अंतरंग परिक्रे छूटता है उसके लिए अभी अगले कावे में भी कहेंगे लेकिन यहाँ पर अंतरंग में यदी कसाएं हैं बाहर से यदी दिगंबरत है तो वो कारिकारी नहीं चार साधू एक इस्थल पर नसिया में चारों कोने पर चातुर मास में चार महीने का तीन तो जो है उपवास लेकर के बैठ गए और एक महराज सामर्थ नहीं रोज आहर पर उठते तीन महराज वहाँ पर सोचते कि ये जो हैं रोज रोज आहर पर जाते हैं इतना भी नहीं कि कभी उपवास कर लें और वो वहाँ पर उनकी अनमोदना करते कि ये धन्य है रोज रोज जो है उपवास करते हैं तो वहाँ ऐसी इस्तिती हुई कि अनंच चतुर दसी का जब ब्रत आया तो उसमें तो छोटे छोटे बच्चे भी उपवास रख लेते हैं लेकिन उन्होंने उपवास को नहीं रखा उस दिन भी आहार के लिए उठे और यहाँ पर तीनों सोच रहें कि देखो बच्चों से भी गए बीते और वो अपनी मन में निंदा करते हुए लोट करके आते हैं और मन में बड़ा खेत की देखो कैसा सामर्थ प्राप्त हुई है कि एक दिन भी सहन नहीं कर पाते हैं और उस समय में अपनी निंदा गरहा करते हुए सब की प्रसंसा करते हुए और वो ऐसे अपने आत्मा में लीन हुए कि उसी संद्याकाल में उनके लिए केवल ग्यान की प्राप्ती हो गए तो ऐसी जो है इस्तिती रहती है कशायों से जो रहत होते हैं वो ही मुक्ती को प्राप्त करते हैं तो इसलिए यहाँ पर यह कहा गया है और इसमें साथ साथ में जब तक कुछ भी तिल्तुस मात्रवीदी पास में होता है तब तक जो है मुक्ती भी प्राप्त नहीं होती इसलिए यहाँ पर की बिना नगंता भी नहीं पागो पद अरहंत आप लोग उस पंक्ती को जानते ही हैं कि फास तनक्सी तनमे साले और समय में असमें में गिर जाता तो बहुत सारे लोगों के मन में विकल्प हो जाता कपड़े सूख रहे हैं कुछ सूख रहा है तो ऐसी इस्तिति परिग्रह बालों के साथ में सुभाविक रूप से हो जाती है लेकिन जो निस परिग्रह रहते हैं उनके लिए कोई भी सल्ल नहीं रहती कोई भी चिंता नहीं रहती तब जाकर के उनका ध्यान अपनी आत्मा में लीनता के लिए वो सुक्ल ध्यान को प्राप्त करने के लिए पूरे बाहे परिग्रहों से रहत हो करके और अंतरंग परिग् लाली हटती भ्राद पाक कारे फिर सफल हो लो तब मुख में भाद हाँ, यहाँ पर आचरसी कह रहे हैं कि चावल जो होता है उसमें छिलका रहता है उपर एक कठोर कबज जैसा होता है जब तक वो दूर नहीं होता तब तक उसके उपर जो लालीमा लगी रहती है उसको दूर करना संभव नहीं तो पहले बाहे परिग्रह को छोड़ना पड़ता है उसके बाद में अंतरंग परिग्रह 14 प्रकार का दूर होता है उसमें बाहे परिग्रह को छोड़ने के बाद में अंतरंग परिग्रह दूर हो कोई जरूरी नहीं लेकिन बाहे परिग्रह को छोड़े बिना अंतरंग परिग्रह कभी भी दूर नहीं हो सकता इसलिए सबसे पहले तो बाहे परिग्रह छोड़ने के लिए कहा है बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बाहे परिग्रह रखने के बाद में भी अपने आपको निस्परिग्रह कहते हैं कटनी में पंडित जगन मौल लाल जी थे और वहाँ पर ऐसे ही आठ भिक्षू वहाँ पर उनके साथ में चर्चा कर रहे थे और उन्होंने कहा कि हमारे मन में कोई भी मूर्चा नहीं है क्योंकि मूर्चा को परिग्रह कहा है जब मूर्चा नहीं है तो परिग्रह भला ही रहा है लेकिन उसके पृति हमारा जब मूर्चा का भाव नहीं है तो हम निस परिग्रही है तो पंडी जी ने कहा कि उन बस्त्रों को मूर्चा हो गई होगी जो आपके पास में आ गए तो उस समय में वो उस बात को सुईकार करने के लिए भले तैयार नहीं थे और वो आठों जो है ब्रमन करते करते शिखर जी पहुँचे और पंडिजी भी जब सिखर जी पहुँचे तो एक सादू ने वहाँ पर सुईकार किया कि ये रखना हमारी मूर्चा है तो ये जो है बाहे परिग्रे के छोड़े बिना अंतरंग परिग्रे जाता नहीं है अंतर की मूर्चा वो ही दिखाती यदि बाहे परिग्रे साथ में है तो अंतर में मूर्चा है, ये प्रिकट करती है, जब बाहे परिग्रे रखा है, तो उसमें फिर उसका संरक्षन भी करना पड़ता है, उसको धोनादी भी पड़ता है, तो उसके कारण में उसके प्रती ममत भाव अवस्य है, ये दिखलाता है, एक हाथी के लिए जब केत बोलते हैं, केत केता हाथ पास भी है, कपित्ध जो होता है, हाथी जो है, उसको बिना तोड़े हुए खा जाता है, और कहते हैं कि वो पेट से जो है, पूरा का पूरा बाहर निकल जाता है, लेकिन अंदर से उसका जो दल रहता है, पूरा गायव हो जाता है, वो एक बा बाहर काटे, तब अंदर काटे, लेकिन यहाँ पे साथ साथ में ये भी है, जहां से वो जुड़ा रहता है, पेड़ से जुड़ा रहता है, उतने छेत मात से सारा का सारा उसकी जटरागनी इतनी तीपर होती है, कि अंदर से सारा जो है दल वहां से बाहर, खीच लेती है, बा साथ मैं देख सकते हैं अनेकांत का दास हो पहले भी आया था एक काब कि कोई भी बस्तु जो होती है वो अनेक धर्मात्मक होती है और जब तक हम उसके सारे पहलूँआं को नहीं जान लेते तब तक हम यदि किसी एक बात पर अड़े रहें तो वो एकांत का प्रतीक होता है और एकांत को मिथ्या कहा है इसलिए अनेक पहलूओं को जानने के लिए यहां पर कहा गया है बिनोबा भावे से एक डिक्ती ने कहा कि मैं जो कुछ कहता हूँ बिलकुल सत्य कहता हूँ सत्य के अलावा मैं कभी भी अपने बचनों को नहीं निकालता तो बिनोबावा ने कहा कि बिलकुल पक्की बात कर रहे हूँ पूछा उनसे कि बताओ हमाले कहां पर है तो उन्होंने कहा सब जानते हैं उत्तर में हमाले है फिर कहा कि यदि कोई चाइना वाला ब्यक्ती यदि कहे हमाले कहां है तो क्या कहेगा तुन्होंने का अबू कहेगा हमाले दक्षन में है तो कहा कि जब कोई हमाले दक्षन में भी कह रहा है और आप कहे रहे हमाले उत्तर में है तो आपने जो कुछ कहा केवल वही सत्ते नहीं है अलग-अलग दिशाओं से हमाले चारों दिशाओं में हो सकता है इसलिए ये कहो कि यहां की अपिक्षा से वो उत्तर में है तो ये जो है अपिक्षा जहां पर लगाई जाती है बहाँ पर सारी दिशाओं के लिए सारे बिंदूओं के लिए बहाँ पर गुंजाय से रहती है कि मेरा ही सही नहीं, आपका भी सही किसी दिष्टी से हो सकता है जब एक जगे के फोटो किसी के लिए दिखाए front जो एलिवेशन होता है उसको दिखाया तो वहाँ पर कहने लगा कि ये वाला जो हमकान हमारा है जब उसको side view दिखाया तो किले ये भी हमारा ही मकान है उपर का प्लान दिखाया तो किले ये भी हमारा मकान है तो वहाँ पर इतने बिंदुों से अलग-अलग जब जा करके देखा तो बास्तव में वो एक ही चीज के लिए अलग-अलग दृष्टी से देखने पर वो अलग-अलग पृतीत होती है इसलिए बस्तु को जो है अनेक दृष्टियों से देखने के लिए जहां पर कहा जाता है वो अनेक आंतात्मक धर्म होता है जब कोई व्यक्ति एक ही पहलू पर अड़ा रहता है तो उसके माध्यम से वो सत्य को उधगाटित नहीं कर पाता और इसके माध्यम से जहां एक सोच में नकारत्मकता भी रहती है और उसी को यदि अपन अलग प्रकार से सोचा जाए तो उसमें सकारत्मकता भी आ सकती है एक व्यक्ति ने बहुत अच्छा भवन बनवाया लेकिन अच्छा उसमें एंटिक उसने फरनीचर बगरा भी बनवाया था और शौर्ट सट्किट के कराण आग लगी पूरा का पूरा भस्म साथ हो गया लोग इंविटेशन मिला था सुना उन्होंने तो वहां पर सांतुना देने के लिए आए और उस समय में देखा कि वो बिल्कुल भी बिछलित नहीं प्रसन आने पर उसने कहा मिठाई आदी खिलाई तो लोगों ने कहा रहे हम तो सोच रहे थे आप तो बड़े दुखी होगे तो उन्होंने कहा भईया अच्छा रहा पहले हो गया यदि पूरा परिवार प्रवेश कर जाता तो पूरे परिवार नश्ट हो जाता ये मकान नश्ट हो गया इसको तो हम बना सकते हैं लेकिन परिवार के उपर आपत्ती आती नश्ट हो जाता तो उसको बनाना किसी के संभव नहीं था तो एसी दृष्टी उसमें जब लेते हैं अपन तो वो अनेकांतात्मक की दृष्टी के कारण ही उसमें सकारत्मक सोचने की भी दृष्टी अपने लिए प्राप्त हो सकती है अक्सर ऐसा होता है किसी को फोन करो और फोन करते समय में यदि वो फोन न उठाए तो बहुत सारे बिचार मन में उत्पन हो सकते हैं नकारत्मे की वो बात नहीं करना चाहता लेकिन यदि सकारत्मक दृष्टी से सोचो क्या-क्या हो सकता है हो सकता है ड्राइब कर रहा हो हो सकता है कोई मंदिर में हो साधूं के पास में हो उनके सामने जो है फोन को उठाना अच्छा नहीं समझते हैं कई-कई बार तो लोग ये भी ध्यान नहीं रखते साधूं के सामने ही चालू हो जाते हैं तो ये भी एक असाद ना मानी जाती है। और कोई ऐसा भी हो सकता है कि किसी से जो है बिजनिस डील कर रहा हो, कई ऐसा भी हो सकता है, फौन दूर रखा हो, कितने सारे पहलू हो सकते हैं। लेकिन उस दृष्टी से यदि अपन देखें, तो वहाँ पर अनेकांत आत्मक दृष्टी जब लाएं, तो उसके माद्यम से अपन जो है नकारत्मकता से बस सकते हैं, और इसलिए आचारसी ने यहाँ पर लिखा है, कि जब अनेकांत की सेव करते हैं, तो बस्तू का पून ज की सेवा करने से मैं अनेक गुणों को स्वयमेब ग्रहन करूं, क्योंकि जहां अनेकांत आत्मक दृष्टी होती है, बहाँ पर गुणों की ओर भी दृष्टी जाती है, जहां नकारत्मक सोच होती है, बहाँ पर केवल दृगुणों पर ही, दोशों पर ही दृष्टी जात तो वहाँ पर उसमें भी वहाँ पर करेले में से भी जो है मधुर रस को खीच करके कोई मधुर फल की निर्मान किया जा सकता है और आम के ब्रक्ष में यदि ग्राफ्टिंग करके करेले की बेल का वहाँ पर यदि ग्राफ्टिंग किया जाए तो वो वहां से भी मधुरता से भी कड़वापन खीच करके करेले का निर्मान कर सकती तो ये दृष्टी की बात है कि वहां पर देख करके यदि कोई चाहे तो उसमें से भी मधुरता को ले सकता है और उसी में से मदुर्ता में से भी चाहे तो कोई कलवाट भी ले सकता है तो ये जब गुणों की और दिष्टी रहती है तो वो गुणों को प्राप्त करता है तो ऐसे गुणों को प्राप्त करने के लिए अनेकांत की दिष्टी होना आवश्यक है अनाथ में जगनाथ हूँ, नमीनाथ दोसा, तवपद में दिन राथ हूँ, हाथ जुड नतमा अचरसीस में कह रहें कि अनाथ में जगनाथ हूँ, भगवान के प्रती कि भगवान आप ही सारे संसार के नाथ हूँ, और मैं संसार में अनाथ हूँ, संसार के सुरूप को देख करके, संसार में कोई अपने आपको समझे कि मैं अनाथ नहीं हूँ, सनाथ हूँ, तो उसने दिवल चार ही शरण है जहां आप बोलते हैं चत्तारी सरणम पवज्जामी उसमें अरहंत सिद्ध साहू और धर्म के लिए शरण कहा है और उसमें जब ये भावना होती है कि भगवन आप ही शरण हो तभी ये भावुत्पन होते हैं कि अन्य था शरणम नास्ती तुमेव शर अन्य था तो हमारे पास में शरण है तो यसा कि अन्य था शरणम नास्ती ये भावी उत्पन नहीं होगे तो भगवान के प्रती जब पूर्ण समर्पन होता है पूर्ण आस्था जब उत्पन होती है तभी ये भाव उत्पन होते हैं अन्य था मिथ्या दिष्टी के मन में क अभी ये भाव ही उत्पन नहीं होते एक युवा मुनी बहुत सुन्दर उनको तपस्या करते हुए देख करके राजा श्रनिक ने कि ये इस युवा वस्था में क्यों सारे भोगों को छुड़कर के सादू बन गए उनके चर्णों में बैट गया कि आज तो मैं इनसे बात कर करके जाओंगा जब महाराज का ध्यान तूटा नमन करके उनसे प्रश्णि किया कि आपको ऐसी क्या परेशानी थी जो आपने इस युवा वस्था में इस अवस्था को प्राप्त किया मुनिराज कहने लगे कि मैं एक श्रिष्टी का पुत्र था उनके यहाँ पर कोई कमी नहीं थी सुन्दर कन्या के साथ में मेरा बिवाह भी हो गया था एक दिन मेरी आखों में बहुत तीब्र पीडा हुई और उस पीडा में सारा परिवार वहाँ पर सेवा में लगा हुआ था लेकिन कोई मेरी पीडा को बाट नहीं सका बड़े बड़े वैद उप्चार कर रहे थे लेकिन कोई भी मेरी पीडा को हरने में समर्थ नहीं था और उस समय में मुझे ऐसा लगा कि भले ही मैं समझता हूँ कि ये सम मेरे हैं लेकिन मुझे पहली बार ऐसा हैसा हुआ कि मैं इस संसार में अकेला आया हूँ और इस पीडा को देख करके लगता है कि मैं अकेला ही यहां से जाऊंगा मेरे मन में उस समय धरम के प्रती द्रिश्टी प्राप्त हुई मन में ऐसे भाव हुए कि वो एका की बिच्ण करने वाले साधू की पद्वी को यदि मैं प्राप्त करूँ यदि मेरी ये पीडा दूर हो जाए ऐसे भाव करने से अचानक कुछ ऐसा परिवर्तन हुआ कि मैं कई दिनों से सो नहीं पाया था लेकिन उस रात मुझे निद्रा आ गई और प्रातय काल में पत्नियों के आभुश्णों की आवास से सुनकर के मेरी निद्रा तूटी और वो सारे लोग प्रसन्न थे लेकिन आज मेरे मन में जो मैंने संकल्प लिया था उसके कारण वो मेरे चहरे को देखकर के सारे घबरा रहे थे कि क्या हो गया और जब मैंने उनकी लिए बताया कि मैं दिगंबरत को धारण करने जा रहा हूं तो सारे वहाँ पर रुदन करने लगे लेकिन मैंने संसार के सुरूप को समझ लिया था कि यहाँ पर कोई नाथ नहीं है, मैं अनाथ हूँ और मुझे भगवान की शरण को प्राप्त करना है यदि आप मेरी पीडा को हरने में समर्त हो, आप यदि मेरे नाथ बनने के लिए समर्त हो, तो आप बताईए राजा शरणिक बहाँ पर चरणों में नमन करके कहते हैं, कि कोई किसी की पीडा को हर नहीं सकता ये तो केवल हम बाहरी जो है चीजें आपको अपलब्द करा सकते हैं, बास्तम में कोई किसी का स्वामी नहीं है जीव यदि स्वयम अपना कल्यान करना चाहे, तो धर्म का सहरा लेकर के, भगवान की शरण लेकर के अपना कल्यान कर सकता है तो इसी भाव से यहाँ पर लिखा, कि हे भगवन मैं अनात हूँ, आप जगनात हो और नमीनात भगवान से प्रार्दना की है, कि मैं तवपद मैं दिन रात हूँ, हाथ जोड़ नतमात हाथ जोड़ करके, मस्तक नवा करके, मैं आपकी आरादना करता हूँ और इस भावना से, कि यह मुक्ती तक आपका साथ बना रहे एसी भावना से नमीनात भगवान की स्तुती यहाँ पर पूर्ण हुई इती श्री नमीनात जनेंद्राय नमो नमा अक्षर पद मात्रा से दुशित वचन अगर महीन रहे और प्रमाद कशाह के वश में सम्यक लर्थ विलीन किये जिनवानी माता मेरी उन सब तुटियों को ख्षमा करें देयाशिश शिक्र हम सब को केवल लब्दी रमा मिले प्राप्त हमें हो बोदी समादी परणामों की शुद्धी हो निज आतमे उपलब्द हमें हो शाश्वत सुख की सित्धी हो चिन्त तवस्तु दात्री माता चिन्ता मनी उपमाभाती करो बंद नापूर्ण विनैसे छरण रखू में ये पाती करजनवानी इस्तती तन की ममता टार माहा मंत्र का जाप अब सभी जपे नबवार झाल